Hello everyone. सो आज इस क्लास में हम लोग Connective tissue को डिस्कस करने वाले हैं। Connective tissue tissue का थर्ड टाइप है। जो दो टाइप बिफोर वाले हैं उन्हें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने एपिथेलियल tissue पढ़ा है और मस्कुलर tissue पढ़ा है। तो आज हम डिस्कस करेंगे Connective tissue जो कि थर्ड टाइप है, और इसके बाद जो लास्ट में बचेगा हमारा वो होगा नर्वस tissue. ओके, तो स्टार्ट करते हैं Connective tissue से। तो जैसा नाम से समझ में आ रहा है Connective tissue है ना, tissue तो सब लोगों को पता है क्या है, ऑलरेडी बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं कि tissue जो है वो ग्रुप ऑफ सेल है जो कि स्ट्रक्चर में और फंक्शन में कैसी होती है, सेम होती है, उसे tissue कहते हैं। अब कनेक्टिव वर्ड यहाँ लगा हुआ है, देखो वैसे ही समझ में आ रहा है कि कनेक्टिव मतलब ये जो tissue है ये बॉडी के अंदर कहीं ना कहीं कनेक्शन का काम कर रही है, इसीलिए इसे क्या नाम दिया है, Connective tissue नाम दिया है। ठीक है, तो हमें पढ़ना अब ये है कि बॉडी के किस पार्ट में Connective tissue प्रेजेंट है, किन चीज़ों को कनेक्ट कर रही है और क्यों कर रही है। ठीक है, केवल इन्हीं चीज़ों को हमें पढ़ना है, इसके अलावा कुछ नहीं। तो स्टार्ट करते हैं। Connective tissue provide support and connect different organs. अब ये बॉडी में प्रेजेंट है तो बॉडी के अंदर कई सारे ऑर्गन्स हैं, तो उन सभी ऑर्गन्स को क्या करती है, कनेक्ट करती है और सपोर्ट प्रोवाइड करती है। ठीक है, कैसे, एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। सपोज करिए आप एक घर बना रहे हो, ठीक है, तो एक घर बनाने में किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है सभी लोगों को पता है। ब्रिक्स की ज़रूरत होती है, सीमेंट की ज़रूरत होती है और कई सारे रॉ मटेरियल की ज़रूरत होती है। तो सपोज़ करिए कि आपने कई सारी ब्रिक्स को एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक करके आपने बहुत अच्छे से उन्हें जम, जमा दिया है, ठीक है, और बस जमा के उन्हें छोड़ दिया, और अगर मैं उसमें एक धक्का मारूं तो क्या होगा, वो सारी जो ब्रिक्स होंगी वो गिर जाएंगी। तो उस वॉल को बनाने का तो कोई मतलब ही नहीं हुआ। बिल्कुल उसी तरह अगर हमारी बॉडी में कई सारे ऑर्गन्स हो, कई सारे tissue हो, कई सारी सेल्स हो, अगर वो ऐसे ही प्रेजेंट होगी तो उनका कोई मतलब नहीं होगा जब तक वो एक दूसरे से कनेक्ट नहीं होंगी। तो जिस तरह ब्रिक्स को जोड़ने का काम कौन करता है, ब्रिक्स को एक दूसरे से कनेक्ट करने का काम कौन करता है, सीमेंट करती है। बिल्कुल उसी तरह हमारी बॉडी के अंदर जो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं, जो डिफरेंट सेल्स हैं, उन सभी को कनेक्ट करने का काम कौन करती है, Connective tissue करती है। Clear? Next, forming packing around them. आप कनेक्ट कर रही है, कनेक्ट कैसे कर रही है, पैकिंग कर रही है। जो भी डिफरेंट ऑर्गन्स को, जो भी दो ऑर्गन्स को ये Connective tissue जोड़ती है उसको पैक कर देती है। ठीक है, ताकि क्यों पैक करती है वो समझते हैं।
So they so that they do not get displaced by body movement. अब देखो, हम चलेंगे भी, घूमेंगे भी या उछलेंगे भी, कई सारी हम एक्टिविटी करते हैं, है ना, एक सिंगल डे में ही इवन। तो अगर हम इतनी सारी एक्टिविटी कर रहे हैं तो हमारी बॉडी के अंदर ज़रूरी है कि सारी चीज़ें एकदम फिट हो, तभी तो हम कुछ भी कैसा भी मूवमेंट करेंगे, लेकिन बॉडी के अंदर का जो पूरा सिस्टम है वो वैसा ही रहेगा, ज़्यादा कुछ वो डिस्प्लेस नहीं होगा। सपोज़ करिए अगर बॉडी में चीज़ें कनेक्ट ही नहीं हैं, हमारी स्किन मसल से कनेक्ट नहीं है, मसल जो है वो बोन से कनेक्ट नहीं है, तो क्या होगा? अगर हम नीचे झुकेंगे, नीचे बेंट होंगे तो मसल एक तरफ चली जाएगी, स्किन एक तरफ आ जाएगी और बोन्स एक तरफ चले जाएंगे, सारी चीज़ें इधर उधर हो जाएगी, डिस्प्लेस हो जाएगी। तो इस डिस्प्लेसमेंट को रोकने के लिए ये जो Connective tissue है ये क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, पैक करते हैं चीज़ों को, ठीक है, ऑर्गन्स को बॉडी के अंदर जो प्रेजेंट है। सो, इसीलिए ये पैकिंग करती है ऑर्गन्स के अराउंड, ताकि वो डिस्प्लेस ना हो सके बॉडी मूवमेंट में, ठीक है। Homogeneous gel like intercellular substance called matrix forms connective tissue. अब यहाँ कुछ नए वर्ड्स आए हैं, कुछ नए टर्म्स आए हैं, उनको एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मैट्रिक्स की। मैट्रिक्स क्या है? देखो, Connective tissue जो है वो क्या है, ग्रुप ऑफ सेल है। ये जो ग्रुप ऑफ सेल्स होती है ये मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होती है। मैट्रिक्स क्या होता है, आप इसको इजी लैंग्वेज में समझने के लिए बोल सकते हो लिक्विड है, ठीक है। या और इससे अगर इजी भी समझना है तो आप ये बोल सकते हो कि हमारे पास एक, हमारे पास एक कटोरी है, हमारे पास एक प्लेट है और हमने उस कटोरी या प्लेट में, अ, पानी रख दिया है, ठीक है। तो वो पानी हो गया मैट्रिक्स या लिक्विड, और उसके अंदर हमने कुछ, अ, सॉलिड मटेरियल डाल दिया, जैसे हमने किशमिश, काजू, बादाम कुछ भी डाल दिए, ठीक है। तो वो चीज़ें हो गई हमारी सेल्स। ये हम केवल एग्जाम्पल के लिए, समझने के लिए, अ, ये बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वो मैट्रिक्स क्या हुआ, वाटर, वाटर को हम मैट्रिक्स बोल सकते हैं। तो ये जो सेल्स होती हैं, ये जो tissue होते हैं, ये इस मैट्रिक्स में प्रेजेंट होते हैं, एम्बेडेड होते हैं हम बोल सकते हैं, उसमें धसे हुए होते हैं, ठीक है। तो मैट्रिक्स क्लियर हो गया, मैट्रिक्स कहाँ प्रेजेंट होता है और कैसे प्रेजेंट होता है। अब बात करते हैं होमोजीनस क्या होता है। देखो, होमो जहाँ लग रहा हो ना, मतलब सिमिलर, मतलब एक जैसा, ठीक है। और होमोजीनस मतलब यहाँ जो मैट्रिक्स की बात हो रही है ना, उसके लिए बात हो रही है होमोजीनस। ये जो मैट्रिक्स होता है ना, बिल्कुल एक जैसा होता है, जैसा पानी हमें बिल्कुल एक जैसा दिखाई देता है। ऐसा तो नहीं होता कि पानी, अ, अगर एक ग्लास में पानी है तो वो कहीं थोड़ा सा गाढ़ा होगा, कहीं थोड़ा सा ज़्यादा लिक्विड होगा, वैसा तो नहीं होता। एक जैसा होता है पानी, तो वैसे ही मैट्रिक्स भी जो होता है वो होमोजीनस होता है, एक जैसा होता है। जेल लाइक क्यों बोला है? जेली सबने देखा है कैसा होता है नेचर, तो वो जेल लाइक होता है मैट्रिक्स। इंटरसेल्यूलर सब्सटेंस क्यों बोला है? सेल्स के बीच में प्रेजेंट है, सेल्स में प्रेजेंट है। तो जो मैट्रिक्स है वो homogeneous gel like intercellular substance है, जिसे हम मैट्रिक्स कहते हैं। और ये मैट्रिक्स ही क्या फॉर्म करता है? Connective tissue फॉर्म करता है। अभी तक की चीज़ें क्लियर है? Connective tissue क्या है, क्या काम कर रहा है, मैट्रिक्स क्या है और मैट्रिक्स के साथ ये चीज़ें कैसे प्रेजेंट है।
आगे चलते हैं। मैट्रिक्स में भी solid as in bone and cartilage and fluid as in blood. अब ये जो मैट्रिक्स की बात हम कर रहे हैं, ये जो हमारा लिक्विड है जिसमें हमारी सेल्स या tissue एम्बेडेड है, धसे हुए हैं, वो सॉलिड भी हो सकता है और फ्लूइड भी हो सकता है। ये किस पे डिपेंड करता है कि उसके अंदर किस तरह के tissue प्रेजेंट है, ठीक है। तो सॉलिड मैट्रिक्स हमें कहाँ देखने को मिलता है? बोन्स में और कार्टिलेज में। ये यहाँ सॉलिड क्यों होता है इसके बारे में हम डिस्कस आगे करेंगे। और फ्लूइड कहाँ देखने को मिलता है? ब्लड में देखने को मिलता है, ठीक है। अभी केवल इतना याद रखो, बाकी हम आगे डिस्कस करेंगे। Matrix is fibrous in nature and binds other tissues. जो मैट्रिक्स की हम बात कर रहे हैं ये किस आ, मतलब आ, देखने में कैसा लगता है, ये किससे मिलके बना होता है? तो ये फाइब्रस होता है नेचर में। फाइब्रस मतलब थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं इसके, धागे जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। देख-, देखिए यहाँ जैसे दिखाई दे रहा है ना, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में ये जो ब्लैक कलर में डॉट है ये आपको सेल्स की तरह दिखाई दे रही है। तो ये जो मैट्रिक्स होता है ये फाइब्रस की तरह होता है नेचर में और ये बाइंड करता है टिश्यूज़ को, ठीक है। The nature of matrix decides the function of connective tissue. अब मैट्रिक्स के अंदर किस तरह का Connective tissue प्रेजेंट है वही उसके फंक्शन को डिसाइड करता है। The nature of matrix decides the function of connective tissue. अभी हमने क्या बात की थी यहाँ कि मैट्रिक्स अगर सॉलिड है, ठीक है, अगर बोन्स है तो सॉलिड मैट्रिक्स वहाँ प्रेजेंट होगा, लेकिन अगर ब्लड है Connective tissue में तो वहाँ कैसा मैट्रिक्स प्रेजेंट होगा? फ्लूइड मैट्रिक्स वहाँ प्रेजेंट होगा। यही बात यहाँ बोली है कि जो नेचर ऑफ मैट्रिक्स है वो ही डिसाइड करता है कि Connective tissue का फंक्शन कैसा होगा। अगर अभी ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो don't worry, आगे जब जैसे जैसे डिस्कस कर, डिस्कस करते जाएँगे वैसे वैसे चीज़ें क्लियर होती जाएगी, ठीक है। तो हमने Connective tissue के जनरल फीचर्स, जनरल, अ, इंफॉर्मेशन उसके बारे में हमने देखी। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ Connective tissue की। तो यहाँ basically five types of connective tissue present होती है। एरियोलर जिसे लूज भी कहते हैं, लूज Connective tissue, डेंस जिसे dense regular connective tissue, adipose, skeletal और फ्लूइड। अगर नाम से समझ में आ रहा है तो वेल एंड गुड, नहीं तो एक एक करके हम इसे समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं एरियोलर Connective tissue की। ये नाम शायद पहले ना सुना हो, लेकिन एक एक पॉइंट्स जैसे जैसे देखते जाएँगे चीज़ें एकदम क्लियर होती जाएँगी। एरियोलर को क्या बोला है और लूज Connective tissue बोला है। ये जो लूज टर्म यहाँ हम बात कर रहे हैं ये इसके मैट्रिक्स के लिए बात कर रहे हैं कि जो एरियोलर Connective tissue है उसका जो मैट्रिक्स होता है वो लूजली प्रेजेंट होता है, मतलब बहुत ज़्यादा एक दूसरे में धंसा हुआ एम्बेडेड वैसा नहीं होता, लूजली प्रेजेंट होता है, ठीक है, इसलिए इसे लूज Connective tissue बोला है, ठीक है। अब ये Connective tissue प्रेजेंट कहाँ होता है? अकरेंस अगर देखें तो found between the skin and muscle.
देखो हमारी बॉडी की जो आउटर लेयर है वो क्या है, स्किन है। स्किन और स्किन के नीचे क्या प्रेजेंट होता है, मसल्स प्रेजेंट होता है। ध्यान रखना, सबसे ऊपर स्किन होती है, स्किन के नीचे मसल्स होती हैं, मसल्स के नीचे बोन्स होती हैं और बोन्स के नीचे फिर हमारे कुछ ऑर्गन्स होते हैं, जैसे स्टमक हुआ, लंग्स हुआ, है ना, ये वाली चीज़ें। तो ये जो एरियोलर Connective tissue होता है ये स्किन और मसल्स के बीच में प्रेजेंट होता है। इन्हीं चीज़ों को आपको बेसिकली बहुत अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि ये चीज़ें एज ए एमसीक्यू पूछ ली जाती हैं एग्जाम्स में, ठीक है। Around blood vessels, nerves and in the bone marrow. इसके अलावा स्किन और मसल्स के बीच में तो प्रेजेंट होता ही होता है, लेकिन इसके अलावा और कहाँ प्रेजेंट होता है, तो ब्लड वेसल्स के अराउंड भी प्रेजेंट होता है, नर्व्स में भी मिलता है और बोन मेरो भी, बोन मेरो में भी ये देखने को मिलता है, ठीक है। फिल्स स्पेसेस इनसाइड ऑर्गन, इसके अलावा हमारी बॉडी में जो ऑर्गन होते हैं उनके बीच में जो स्पेस होता है उसको फिल भी कौन करता है, एरियोलर Connective tissue करता है, ठीक है। फंक्शन देखें तो it helps in tissue after injury. क्या करता है ये, ये जब भी हमें जब भी हमारा, हमारी बॉडी का कोई पार्ट इंजर्ड हो जाता है तो ये हेल्प करता है। ये क्यों हेल्प कर रहा है, देखो कनेक्ट कर लो चीज़ों को एक दूसरे से। अभी इसकी जब अकरेंस देखी तो हमने पढ़ा कि ये स्किन और मसल के बीच में प्रेजेंट है, ठीक है। तो एरियोलर Connective tissue मतलब हमारी स्किन के जस्ट नीचे ही प्रेजेंट है ये। तो अगर हमारी बॉडी में कहीं भी अगर हम हमारी बॉडी का कोई भी पार्ट इंजर्ड हो जाएगा तो वहाँ पे रिपेयरिंग का काम कौन कर देगा, एरियोलर Connective tissue कर देगा। मतलब ये कनेक्ट करने का काम तो कर ही रहा है, लेकिन उसके अलावा भी ये कुछ और फंक्शन भी परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। ये है डायग्राम, देखिए ये है फाइबर्स, ठीक है, जिन फाइबर्स की हमने बात की थी। ये है मैट्रिक्स जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर यहाँ दिख रहा है, और ये जो सर्कुलर फॉर्म में दिख रही है ये है सेल्स, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं डेंस रेगुलर Connective tissue की। अब देखिए वहाँ पे लूज पढ़ा था हमने, यहाँ डेंस पढ़ रहे हैं। लूज में हमने वहाँ क्या पढ़ा था कि जो मैट्रिक्स होगा वो लूजली प्रेजेंट होगा, है ना। लेकिन यहाँ जो मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है, देखो मैट्रिक्स हर एक Connective tissue में प्रेजेंट होगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। अब यहाँ जो डेंस लिखा हुआ है, ये जो मैट्रिक्स आप देख रहे हैं इसमें कहीं भी आपको बीच में स्पेस दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, पूरा एकदम डेंसली पैक्ड है, है ना। तो ये मैट्रिक्स है, ये जो ब्लू कलर में डॉट्स दिखाई दे रही हैं आप सेल्स मान सकते हो, ये सेल्स हैं, ठीक है। तो ये है डेंस रेगुलर Connective tissue. अब ये कैसा होता है इसका nature, it is fibrous connective tissue. Fibrous है मतलब कई सारे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर यहाँ भी प्रेजेंट होते हैं जो कि बहुत ही डेंसली प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल भी यहाँ गैप नहीं है। Characterised by densely and packed matrix, ठीक है। इसको कैसे कैरेक्टराइज्ड किया है, बिल्कुल डेंसली यहाँ पे मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है। Collection of fibres and cells, और ये जो पूरा Connective tissue होता है ये कलेक्शन होता है किन दो चीज़ों का, फाइबर्स का और सेल्स का।
ठीक है। अब ये जो डेंस रेगुलर Connective tissue है ये फर्दर टू टाइप्स का होता है, एक होता है टेंडन्स, एक होता है लिगामेंट्स। ये दो टर्म्स भी आप लोगों ने हो सकता है ना सुने हो, बट आगे क्लियर हो जाएंगे। टेंडन्स, ठीक है, तो अभी हम सबसे पहले टेंडन को डिस्कस करेंगे। टेंडन्स देखिए किस बारे में हम अभी बात कर रहे हैं, Connective tissue के बारे में बात कर रहे हैं। सारी चीज़ें जो भी हम पढ़ रहे हैं ना वो कहीं ना कहीं कनेक्शन प्रोवाइड कर रही है बॉडी में, इस बात को ध्यान रखना, ये बेस है इसका, ठीक है। टेंडन्स भी कनेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, किस चीज़ को कनेक्ट कर रहा है उसे देखने के लिए, उसे याद करने के लिए आप ये याद करिए, एम टी बी। एम का मतलब है यहाँ मसल, बी का मतलब है बोन और टी का मतलब है टेंडन। मतलब जो टेंडन्स हैं यहाँ वो मसल और बोन्स को कनेक्ट करने का काम करते हैं। मतलब टेंडन हमारी बॉडी में ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि बोन्स को और मसल्स को कनेक्ट करता है, एम टी बी, ऐसे याद रखना। अब ये पढ़ने से पहले पहले डायग्राम देखो, ये है हमारी थाइज, ठीक है, ये है हमारी knee and this is leg. अब यहाँ पे थाइज में जो मसल है, दिस इज मसल, ठीक है, और यहाँ देखिए ये है बोन, ठीक है, जो नी में प्रेजेंट है। तो ये मसल और बोन को जो बीच में कनेक्ट कर रहा है स्ट्रक्चर, वो क्या है, टेंडन्स है। तो इस तरह आप टेंडन को समझ सकते हो। अब इसके बारे में पढ़ते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। कॉर्ड लाइक ये दिखाई देता है, स्ट्रॉन्ग होता है, इनइलास्टिक होता है, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, स्ट्रॉन्ग होता है क्योंकि structures that joins skeletal muscle to bones, ठीक है, पढ़ लिया। लिमिटेड फ्लेक्सिबिलिटी, इसमें ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी प्रेजेंट नहीं होती है। ग्रेट स्ट्रेंथ, कई ज़्यादा स्ट्रेंथ भी होती है। टेंडन क्लियर हुआ। नेक्स्ट पढ़ते हैं लिगामेंट्स। लिगामेंट्स के लिए भी यहाँ मैंने शॉर्टकट लिखा है बी एल बी। बी मतलब दोनों बी से मतलब है बोन्स, मतलब जो लिगामेंट है वो बॉडी के अंदर एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि दो बोन्स को कनेक्ट करता है, ठीक है, लिगामेंट्स। अगर इसकी बात करें तो ये बिल्कुल टेंडन से जस्ट अपोजिट नेचर है इसका, इलास्टिक नेचर का है, ठीक है, इलास्टि-, इलास्टिसिटी प्रेजेंट है इसमें, मतलब फ्लेक्सिबल है ये लिगामेंट जो है, ठीक है। Which connects bones to bones, जो बॉडी में दो बोन्स को कनेक्ट करता है। देखो अब कनेक्ट करो इसे, जो लिगामेंट है वो इलास्टिक क्यों है, देखो दो बोन्स को कनेक्ट कर रहा है। आप अपनी बॉडी में कहीं भी अपनी बॉडी के एक ऐसे पार्ट को अभी देखो जहाँ पे आपको लगता है कि बोन्स प्रेजेंट है, ठीक है, जहाँ पे दो बोन्स प्रेजेंट है, और आप उस पार्ट को मूव करके देखो, क्या आप मूव कर पा रहे हो? फिंगर को देखो, अच्छा फिंगर को देखो, फिंगर को हम बीच से बेंड कर पा रहे हैं, क्यों कर पा रहे हैं? वहाँ पे दो बोन्स तो हैं, लेकिन उन दो बोन्स के बीच में क्या प्रेजेंट है? लिगामेंट प्रेजेंट है, जो कि इलास्टिक है, उसकी वजह से हम बोन्स को मोड़ पा रहे हैं, वरना बोन्स तो हार्ड होती हैं, उसे तो हम बेंड कर ही नहीं सकते। तो बिकॉज ऑफ लिगामेंट्स ही हम ये कर पाते हैं, ठीक है। ग्रेट स्ट्रेंथ यहाँ भी होती है, लिटिल मैट्रिक्स, यहाँ मैट्रिक्स कम प्रेजेंट होता है। अब ये जो डायग्राम है ये टेंडन का है, यहाँ देखिए लिगामेंट्स का, आप यहाँ पे लिगामेंट्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, जो कि मूवमेंट में हेल्प करवाते हैं जो दो बोन्स के बीच में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है एडिपोज tissue. एडिपोज tissue, देखो एडिपोज वर्ड जहाँ भी आए समझ जाना कि यहाँ फैट से रिलेटेड बात हो रही है या लिपिड से रिलेटेड बात हो रही है, क्योंकि हो सकता है आप लोगों ने एडिपोज टर्म ना सुना हो लेकिन फैट और लिपिड टर्म सब लोगों ने सुना होगा। ठीक है, एडिपोज tissue है मतलब ग्रुप ऑफ सेल से मिलके बना है, तो यहाँ कैसी सेल्स भरी हुई होती हैं, फैट सेल्स यहाँ भरी हुई होती हैं एडिपोज tissue में। ये हुआ, ये हुई बेसिक बात। अब पढ़ते हैं an aggregation of fat cell और एडिपोसाइट। तो जो एडिपोज tissue होता है वो क्या होता है, एग्रीगेशन होता है, मतलब इकट्ठी होती है यहाँ कौन सी चीज़ें, फैट सेल। जब बहुत सारी फैट सेल इकट्ठी हो जाती हैं, एग्रीगेट हो जाती हैं, झुंड में हो जाती हैं, तो उसे एडिपोज tissue कहते हैं। या फिर अगर सिंगल सेल की बात करें तो उसे एडिपोसाइट कहते हैं। ठीक है, each fat cell is rounded और ओवल शेप। अगर शेप की बात करें तो राउंडेड भी होती है, ओवल भी होती है, जैसी यहाँ दिखाई दे रही है। ठीक है, and contain a large droplet of fat. और ये राउंडेड ओवल सेल जो है ये क्या कंटेन करती हैं, इनके अंदर एक लार्ज ड्रॉपलेट होता है फैट का। ठीक है, देखिए ये एडिपोसाइट जो सिंगल सेल है उसे एडिपोसाइट कह रहे हैं, और इन्होंने ये जो येलो कलर में जो स्टोर किया हुआ है ये क्या है, ड्रॉपलेट ऑफ फैट। ठीक है, अगर अक्रंस की बात करें कि एडिपोज tissue मतलब ये जो फैट है हमारी बॉडी में ये कहाँ प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से मोटापा बढ़ता है, तो ये अक्रंस इसका होता है बिलो द स्किन, मतलब हमारी स्किन के जस्ट नीचे ही प्रेजेंट होता है, मतलब एपिथेलियल tissue के ही पास। फंक्शन क्या है इसका, it serves as a fat reservoir. Fat reservoir से इसका क्या मतलब है, हमने अभी पढ़ा कि जो एडिपोज tissue है वो एग्रीगेशन ऑफ फैट है, मतलब यहाँ पे फैट सेल भर के प्रेजेंट होती हैं, तो इसीलिए इसे क्या बोला है, फैट रिजर्वायर बोला है। मतलब कि जो एडिपोज tissue होती हैं वो फैट को रिजर्व करके रखती हैं, इसीलिए उसे बोला है फैट रिजर्वायर। तो ये इस तरह भी फंक्शन परफॉर्म करती है। It keep visceral organs in position. हमारी बॉडी में जो भी विसरल ऑर्गन होते हैं ये क्या होते हैं इसके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। विसरल ऑर्गन वो होते हैं जिनके अंदर कैविटी प्रेजेंट होती है, यानी कि होलो स्पेस जहाँ प्रेजेंट होता है उसे विसरल ऑर्गन कहते हैं। ठीक है, जैसे माउथ, माउथ जब ओपन करते हैं तो वहाँ बीच में कैविटी है, तो इन इस तरह के ऑर्गन्स को ये अपनी पोजीशन में रखता है, डिस्प्लेस नहीं होने देता। Provides shape to the limbs and the and the body. ठीक है, तो हमारी बॉडी को और हमारी बॉडी के लिम्स को एक शेप प्रोवाइड करता है। ठीक है, act as an insulator. Insulator से यहाँ क्या मतलब है, इंसुलेटर से मतलब आप समझिए टेम्परेचर रेगुलेट करने वाला। देखिए एक बेसिक एग्जांपल से समझते हैं, अगर आप लोगों ने सुना हो तो जो लोग ज़्यादा दुबले होते हैं, जो लोग ज़्यादा दुबले पतले होते हैं उनको ज़्यादा ठंड लगती है, और जो लोग ज़्यादा मोटे होते हैं उनको इनके कंपैरिजन में ठंड कम लगती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अब कोई मोटा इंसान है तो वो मोटा क्यों है? क्योंकि उसके अंदर कई सारा फैट्स प्रेजेंट है, ठीक है, और वो भी स्किन के जस्ट नीचे। तो ये जो फैट की लेयर्स होती हैं, फैट सेल्स, फैट tissue मिलके जो लेयर बनाते हैं, ये जो tissue होती है ये टेम्परेचर को रेगुलेट करती है। ठंड के दिनों में हमारी बॉडी में हीट जनरेट होती है, ठीक है। अब वो हीट इनकी बॉडी से बाहर ही नहीं जा पाती, क्यों? Because of fat layer. तो जब बाहर नहीं जा पाएगी तो इनको ठंड कम लगेगी। तो इस तरह से जो फैट होता है वो इंसुलेटर की तरह काम करता है। अगर करें बात दुबले इंसान की तो वहाँ पे फैट कम होगा तो वो उतना हीट को रोक ही नहीं पाएगा, तो वहाँ से हीट रिलीज़ हो जाएगी, ठीक है। इस तरह इसलिए इसे कहते हैं एक्ट एज एन इंसुलेटर, ठीक है। एडिपोज tissue कंप्लीट हुआ। अब बात करते हैं स्केलेटल tissue की। स्केलेटल वर्ड आई होप सब लोगों ने सुना होगा, सब लोग सुनते हैं स्केलेटल सिस्टम, है ना, तो उसी से रिलेटेड है skeletal tissue. It includes bones and cartilage. Bones तो सभी लोगों ने सुना होगा, कार्टिलेज हो सकता है ना सुना हो। तो स्केलेटल tissue में दो चीज़ें आती हैं, बोन्स और कार्टिलेज। सबसे पहले कार्टिलेज की बात करते हैं। देखो, इसे सबसे पहले इमेजिन करने के लिए आप ये मान सकते हो कि ये काइंड ऑफ बोन होती है, ठीक है। बट बोन तो बहुत हार्ड होती है, लेकिन जो कार्टिलेजेस होते हैं वो बहुत सॉफ्ट होते हैं, बहुत मुलायम होते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप ये देखो, हमारी जो नोज़ होती है और हमारा जो ईयर पिन्ना होता है, इस वाले पार्ट को आप फोल्ड करके देखो या प्रेस करके देखो, ठीक है, तो ये आसानी से फोल्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कार्टिलेज प्रेजेंट है। यहाँ भी नोज़ टिप पर भी आप देखोगे तो यहाँ भी कार्टिलेज प्रेजेंट होता है, इसीलिए हम इसे मोड़ पाते हैं, प्रेस कर पाते हैं, ठीक है। तो दिस इज इलास्टिक, इलास्टिक होता है नेचर में, less vascular and less harder to other bones. Less vascular क्यों बोला है? यहाँ पे ट्रांसपोर्ट ब्लड का कम हो पाता है और लेस हार्डर होता है, मतलब कम टाइट होता है ये अदर बोन्स के कंपैरिजन में। अगर बात करें किन चीज़ों से मिलके बना होता है तो it is composed of protein and sugar. जो कार्टिलेज होते हैं वो प्रोटीन और शुगर से मिलके बने होते हैं। Present in nose tip, ear pinna, lips and larynx. इन चारों चीज़ों को आप देखोगे तो ये चारों ही चीज़ें बहुत सॉफ्ट होती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ कार्टिलेज प्रेजेंट होता है, ठीक है। Provides support and flexibility to the body part. अब अगर ये इलास्टिक है, फ्लेक्सिबिलिटी इसमें है, तो ये क्या करेगा? बॉडी को एक सपोर्ट प्रोवाइड करेगा और फ्लेक्सिबिलिटी देगा बॉडी पार्ट्स को, which form the endoskeleton of vertebrate body, ठीक है। क्योंकि स्केलेटल tissue के अंदर ये चीज़ें आ रही है और स्केलेटल tissue तो पूरा ही मिलके एक स्केलेटल सिस्टम बना रहा है, ठीक है। तो ये भी क्या करता है, जो वर्टिब्रेट बॉडी होती है उसके एंडोस्केलेटन को ये फॉर्म करता है, ठीक है।
अच्छा, इसके अलावा जो कार्टिलेज होते हैं, ये देखिए कार्टिलेज, यहाँ दो बोन्स हैं, कार्टिलेज इन दोनों बोन्स को भी कनेक्ट करने का काम करता है। कार्टिलेज का एक फंक्शन ये भी है, ठीक है। तो कार्टिलेज हुआ। अब पढ़ते हैं बोन्स के बारे में। सभी लोगों को पता है बोन्स, सब लोगों ने कहते हुए सुना है कि आ, मिल्क पीना चाहिए जिससे हमारे बोन्स जो है वो स्ट्रांग हो जाएं, है ना। तो बोन्स जो है वो बहुत मेन रोल प्ले करता है बॉडी में, क्योंकि पूरा स्केलेटन सिस्टम ये फॉर्म कर रहा है, ठीक है। It forms the framework that support the body. तो बोन्स जो होती हैं, बोन्स जो होती हैं वो हमारी बॉडी को एक फ्रेम प्रोवाइड कर रही हैं, है ना। क्यों फ्रेम प्रोवाइड कर रही हैं, कैसे इसे समझ सकते हैं? सपोज करिए आप, अगर हमारी बॉडी में बोन्स ही ना होती तो, तो फिर क्या होता, हम कैसे दिखते? हम तो बिल्कुल केचुए की तरह हो जाते हैं ना, क्या बोलते हैं, अर्थवॉर्म की तरह हम लोग हो जाते हैं अगर हमारी बॉडी में बोन्स ही नहीं होती तो। हम क्या खड़े रह पाते? नहीं रह पाते। अगर हम खड़े हैं तो बोन्स है जो सपोर्ट हमें प्रोवाइड कर रही है, है ना। तो बोन्स यहाँ बहुत मेन रोल प्ले कर रही है, हमारी बॉडी को एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर रही है ताकि हमारी बॉडी को सपोर्ट मिल सके। It is a very strong and non flexible tissue. बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और नॉन फ्लेक्सिबल tissue होती है ये। The matrix is made up of calcium and phosphorus. देखो पहले हमने बात की थी फर्स्ट या सेकंड स्लाइड में कि जो tissue में मैट्रिक्स होता है, है ना, वो डिसाइड करता है कि जो tissue है उसका फंक्शन कैसा होगा, है ना, या डिपेंड करता है कि किस मैट्रिक्स में किस तरह का tissue प्रेजेंट है, उस मैट्रिक्स का नेचर उसी तरह का होगा। तो क्योंकि यहाँ जो बोन्स होती है वो स्ट्रांग होती है या बोल सकते हैं सॉलिड फॉर्म में होती है, तो वहाँ पे जो मैट्रिक्स होता है ना वो भी उसी फॉर्म में प्रेजेंट होता है। अब बोन्स मूव तो नहीं करती है हमारी बॉडी में कि एक पार्ट से दूसरे पार्ट में चली जाएगी, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे जो मैट्रिक्स होता है वो कैल्शियम और फॉस्फोरस का मिलके बना होता है, ठीक है, मतलब सॉलिड फॉर्म में ही होता है। अगर बात करें ब्लड की, तो ब्लड में जो मैट्रिक्स होता है वो फ्लूइड फॉर्म में होता है। क्यों? क्योंकि ब्लड को पूरी बॉडी में मूव करना होता है, ट्रांसपोर्ट करना होता है, ठीक है। अब बात करें अगर फंक्शन की, तो provide shape to the body. Obviously जो बोन्स है वो स्केलेटल सिस्टम बना रहा है और वो जो स्केलेटल सिस्टम है वो हमारी बॉडी में एक प्रोवाइड, एक शेप प्रोवाइड कर रहा है। सपोर्ट द बॉडी, बॉडी को सपोर्ट कर रहा है। Protects vital body organs like brains, lungs. इसको आप कैसे समझ सकते हो कि जो बोन्स है वो प्रोटेक्ट कर रही है हमारी बॉडी के जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, जैसे कि ब्रेन हुआ, लंग्स हुआ, स्टमक हुआ, है ना, एक्सेट्रा। अब देखो हमारी बॉडी में सबसे ऊपर क्या प्रेजेंट है? स्किन प्रेजेंट है। स्किन के नीचे क्या है?
मसल है, मसल के नीचे क्या है, स्केलेटल सिस्टम है, और उस स्केलेटल सिस्टम के अंदर जो सॉफ्ट नाजुक जो ऑर्गन है वो प्रेजेंट है, जैसे लंग्स, ब्रेन, स्टमक। सपोज करिए अगर ये ऊपर वाली कोई चीज़ ना होती और सबसे बाहर ऑर्गन होते तो क्या होता? अगर कोई एक मारता, एक, एक पंच अगर कोई मारता तो वो ऑर्गन्स की तो बिल्कुल एकदम नॉन फंक्शन हो जाते, वो तो फिर किसी काम के ही नहीं रहते, है ना। तो इसलिए जो बोन्स होती है वो क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है हमारे वाइटल ऑर्गन्स को, ठीक है। तो ये इसका मेन रोल है। अब जो लास्ट में बचा है Connective tissue का एक पार्ट जिसे कहते हैं fluid connective tissue, this is also most important. अब यहाँ पे देखो फ्लूइड है, इसे वेस्कुलर भी बोला है, Connective tissue है, ठीक है। सबसे पहले तो ये किन चीज़ों को कनेक्ट कर रहा है, क्योंकि ये सबसे अलग है, ठीक है। तो पहले तो ये समझो, इसे आसानी से समझने के लिए कि इस Connective tissue में दो चीज़ें आती है, एक तो आता है ब्लड, एक आता है लिम्फ। तो लिम्फ को हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, हमें केवल ब्लड को पढ़ना है। तो ब्लड सब लोगों को पता है कि बॉडी के हर एक पार्ट में ब्लड प्रेजेंट होता है और काम क्या करता है, ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन का। मतलब हमारी बॉडी के हर एक पार्ट में ऑक्सीजन को पहुंचाना किसका काम है, ब्लड का काम है। तो ब्लड जो है वो भी Connective tissue का काम कर रहा है, क्योंकि बॉडी के एक पार्ट से लेके दूसरे पार्ट तक ब्लड को लेके जा रहा है, तो कनेक्ट कर रहा है ना, एक लिंक बना रहा है बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में। तो this tissue helps in creating a link between the different parts of a body and maintain a continuity of life, ठीक है। क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स के बीच में एक लिंक क्रिएट करने के लिए, ताकि जो लाइफ है उसकी कंटिन्यूटी मेंटेन रह सके, ठीक है। दो पार्ट्स में है, ब्लड है, लिम्फ है। तो ब्लड की बात करते हैं, ब्लड जो होता है वो टू कंपोनेंट से मिलके बना होता है, प्लाज्मा और ब्लड सेल। प्लाज्मा जो है वो यहाँ मैट्रिक्स प्रेजेंट है, मैट्रिक्स को क्या कहते हैं, ब्लड के प्लाज्मा कहते हैं। और ब्लड के अंदर तीन तरह की सेल्स प्रेजेंट होती है, कौन कौन सी, RBCS, WBCS and platelets. RBC मतलब रेड ब्लड सेल, डब्ल्यूबीसी मतलब वाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स। यहाँ देखिए डायग्राम है, ये है RBC, this is WBC and this is platelets, ठीक है। अगर बेसिक फंक्शन की बात करें तो एक एक को अभी डिस्कस हम करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्लाज्मा की। प्लाज्मा जो होता है ब्लड के अंदर, ब्लड Connective tissue के अंदर प्रेजेंट एक मैट्रिक्स होता है, ठीक है, जिसका कंपोजिशन अगर हम देखें तो 90% इसमें वाटर होता है और 10% इसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस प्रेजेंट होते हैं। ये जो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं ये न्यूट्रिएंट का काम करते हैं प्लाज्मा के लिए, इसीलिए उसे ब्लड के लिए न्यूट्रिएंट मीडियम कहा जाता है, ठीक है। कैसा दिखाई देता है, येलो कलर का दिखाई देता है, येलो कलर फ्लूइड होता है।
Due to presence of these substances, मतलब ऑर्गेनिक और inorganic substances, it act as a nutrient medium for blood cell. ठीक है, ये देखिए सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद यहाँ एक डायग्राम शो किया है। जब हम इसे सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे तो प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट्स तीनों अलग-अलग सेपरेट हो जाएंगे। सबसे ऊपर है यहाँ प्लाज्मा जो कि 55% प्रेजेंट है, यहाँ है डब्ल्यूबीसी की डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स जो कि लेस देन 1% प्रेजेंट है और आरबीसी जो कि 45% प्रेजेंट है यहाँ। ठीक है, तो ये है मैट्रिक्स जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है यहाँ, ध्यान रखना। अब बात करते हैं रेड ब्लड सेल की। तो जो रेड ब्लड सेल होती हैं वो डिस्क लाइक शेप की दिखाई देती हैं, जैसा कि यहाँ डायग्राम में शो है। Contain red colour pigment called haemoglobin. अब जो इनका नाम है रेड ब्लड सेल, रेड क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये क्योंकि ये एक तरह का पिगमेंट कंटेन करती है। पिगमेंट से कुछ याद आया, इसके पहले हम सेल वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, जो प्लांट्स में पिगमेंट प्रेजेंट होता है कौन सा? क्लोरोफिल। और उसका काम क्या था? फोटोसिंथेसिस के लिए वो रिस्पॉन्सिबल था, राइट। उसी तरह यहाँ भी एक रेड पिगमेंट होता है जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। और यहाँ हीमोग्लोबिन क्या काम करता है? हमने अभी बात की थी कि जो ब्लड होता है वो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है, तो ये हीमोग्लोबिन ही होता है जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से बाइंड करता है और, और फिर ब्लड उसे लेके जाता है बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक। ठीक है, अब फंक्शन अगर देखें तो RBC helps in transportation of oxygen, digested food, hormones and waste material. तो जो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल है, वो किन किन चीज़ों का ट्रांसपोर्ट कर रहा है? ऑक्सीजन को तो ट्रांसपोर्ट कर ही रहा है जो उसका मेन फंक्शन है। इसके अलावा जो डाइजेस्टेड फूड होता है हमारी बॉडी में, उसका ट्रांसपोर्ट भी कौन करता है? ब्लड ही करता है। कैसे? हम जैसे ही खाना खाते हैं, ठीक है, तो हमारे मुंह में ही उसका पार्शियल ब्रेक डाउन हो जाता है, देन वो हमारे स्टमक में जाता है, वहाँ पे कुछ बचा हुआ डाइजेशन हो जाता है, स्टमक से फिर इंटेस्टाइन में जाता है, यहाँ तक जाते जाते खाना जो होता है वो फुली एब्जॉर्ब हो जाता है, उसके जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो यहाँ से वो जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, है ना, डाइजेस्टेड फूड के, वो ब्लड के थ्रू फिर बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में जाते हैं। इसी तरह हॉर्मोन्स को भी ये ट्रांसपोर्ट करता है और वेस्ट मटेरियल को भी। अब वेस्ट मटेरियल को क्यों करता है? वेस्ट मटेरियल को पूरे बॉडी से इकट्ठा करके अपने साथ इसलिए ट्रांसपोर्ट करता है ताकि इस वेस्ट मटेरियल को एक्सक्रीटरी सिस्टम तक पहुंचाया जा सके। और एक्सक्रीटरी सिस्टम का क्या काम होता है? बॉडी का जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसे रिमूव आउट करना बॉडी से, ठीक है।
Synthesize in the bone marrow. अगर बात करें आरबीसी आता कहाँ से है बॉडी में, तो बोन मेरो, बोन मेरो में इसका सिंथेसिस होता है, ठीक है। इन केस ऑफ एडल्ट, अगर बात करें बच्चों की, तो वहाँ पे स्प्लीन में आरबीसी बनती है। लाइफ स्पेन कितना होता है इसका? 120 डेज ओनली। ये हुआ आरबीसी। अब बात करते हैं डब्ल्यूबीसी के बारे में। WBC are irregular in shape, इसका कोई पर्टिकुलर शेप नहीं होता, ये इरेगुलर होता है। Do not have any pigment in them, that is the reason they have no colour. इनके अंदर कोई पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए कलरलेस होते हैं या कह सकते हैं वाइट होते हैं। Also called soldiers of body as they protect our body from infection causing agent. अब इन्हें सोल्जर ऑफ बॉडी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इनका काम क्या होता है मेन, हमारी बॉडी में जो भी फॉरेन पार्टिकल्स, जो भी फॉरेन मटेरियल इंटर करता है, फॉरेन मटेरियल जैसे कोई भी बैक्टीरिया, वायरस है ना, या अदर कोई फॉरेन पार्टिकल, अगर वो इंटर करता है तो उसको डिस्ट्रॉय करने का काम किसका है? डब्ल्यूबीसी का है। क्योंकि हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहा है ऐसी चीज़ों से, इसलिए इन्हें सोल्जर कह रहे हैं बॉडी का। क्लियर? ये हुआ डब्ल्यूबीसी। अब बात करते हैं प्लेटलेट्स की। तो प्लेटलेट्स जो होता है इनके बारे में हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, सिंपली ये टाइनी टाइनी फ्रेगमेंट्स होते हैं जो कि कुछ प्रोटीन को सीक्रेट करते हैं, और ये प्रोटीन क्या काम करता है? ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है। आप लोगों ने देखा होगा जब भी हमारी बॉडी का कोई पार्ट इंजर्ड हो जाता है, जैसे कट जाता है या कुछ भी अगर, अ, कुछ किसी भी तरह का इंज-, इंजर्ड अगर हो जाता है हमारे बॉडी पार्ट, अगर वो कट जाता है तो वहाँ से ब्लड फ्लो आउट होने लगता है, है ना, और कुछ देर तक कंटिन्यूअसली ब्लड फ्लो आउट होता है एंड then वहाँ पे क्लोटिंग हो जाती है। तो वहाँ क्लोटिंग कैसे होती है? तो यहाँ से प्लेटलेट्स से जो प्रोटीन सीक्रेट होती है वो प्रोटीन्स वहाँ आके एग्रीगेट हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है और वो ब्लड के फ्लो आउट को वहीं रोक देती है, ठीक है। तो ये इनका काम है। तो आज हमने Connective tissue के कुछ पार्ट्स को यहाँ कवर किया है, ठीक है। तो अगले पार्ट में हम लोग क्या देखने वाले हैं? नर्वस Tissue को देखने वाले हैं। And please if you like this video and enjoy this video then please subscribe. Thank you so much.